नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 26 दिसंबर, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार सरकार आपके दरवाजे तक पहुंचाएगी ताजी सब्जियां। बिहार में कोरोना को लेकर सरकार ने जारी किए guideline. जमीन की मापी के लिए रजिस्ट्रेशन के बाद देनी होगी ये अहम जानकारी। सीबीएसई ने इस वजह से रद्द की 26 स्कूलों की मान्यता। आज भारत दक्षिण अफ्रीका के बीच खेली जाएगी टेस्ट सीरीज। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Intelligence Bureau में ACIO दो के 226 पदों पर निकली भर्ती। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की ओर से Intelligence Bureau में assistant central intelligence officer grade दो के 226 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में यह लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो ऑफिशियल वेबसाइट www.mha.gov.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 12 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवारों के पास गेट 2021, 2022, 2023 का वैलिड स्कोर कार्ड होना अनिवार्य है। इसके साथ ही अभ्यर्थी ने संबंधित क्षेत्र में बीई, बीटेक या संबंधित क्षेत्र में पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री प्राप्त की हो और उनकी आयु 18 वर्ष से कम और 27 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2016 के तहत मिलते हैं ये सहायता अनुदान। बिहार सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2016 के तहत कई सहायता अनुदान दिए जाते हैं, जिसके अंतर्गत स्टाम्प शुल्क, पंजीकरण शुल्क की 100% प्रतिपूर्ति, भूमि रूपांतरण शुल्क की 100% प्रतिपूर्ति, बैंकों से लिए गए कर्ज पर 10%, एमएसएमई के 12% की ब्याज प्रतिपूर्ति, अधिकतम 10 करोड़ रुपए, प्राथमिकता क्षेत्र के लिए स्वीकृत परियोजना लागत का 100% और गैर प्राथमिकता क्षेत्र के लिए 70% पर संबंधी प्रोत्साहन, पांच वर्ष अवधि के लिए कैप्टिव पावर सहित विद्युत शुल्क की 100% प्रतिपूर्ति, पांच वर्ष अवधि के लिए एसजीएसटी की 100% तक प्रतिपूर्ति, कर्मचारी के प्रशिक्षण के लिए प्रति कर्मचारी बीस हजार रुपए का अनुदान, कर्मचारियों के ईएसआई और ईपीएफ योगदान पर पांच साल के लिए रोजगार लागत सब्सिडी, पुरुष कर्मचारी 50% और महिला कर्मचारी को 100% दिया जाता है। बता दें कि इसके लिए प्रस्तावित निवेश सड़सठ हजार छह सौ चौदह दशमलव नौ चार करोड़ रुपए है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी तथा आवेदन ऑनलाइन करने के लिए website H T T P S colon slash slash startup dot Bihar dot G O V dot in पर विजिट करें।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे पादरी की हवेली के बारे में। पादरी की हवेली, जिसे सेंट मैरी चर्च के नाम से भी जाना जाता है, patna का सबसे पुराना चर्च है और वास्तव में बिहार का, जबकि चर्च को पहली बार 1713 में बनाया गया था। आज हम जो संरचना देखते हैं उसे 1772 में वेनिस के वास्तुकार तिरेटो द्वारा डिजाइन किया गया था। यह चर्च सत्रह में नवाब मीर कासिम और अठारह में आजादी की पहली लड़ाई के दौरान सहित कई हमलों को झेल चुका है। यद्यपि गोथिक इमारत में कई आधुनिक स्पर्श है, यह काफी हद तक अच्छी तरह से संरक्षित है और इतिहास और विरासत स्मारकों में रुचि रखने वालों को अवश्य जाना चाहिए। पहले मंगल टैंक के रूप में जाना जाता था। झील अठारह सौ छप्पन से पचहत्तर में बनाई गई थी। हालांकि कुछ का कहना है कि यह 200 साल से अधिक पुराना है। झील की खुदाई के दौरान ईंट की एक पुरानी दीवार मिली, जिसे प्राचीन शहर पाटलिपुत्र के खंडर माना जाता है। नए साल के दिन यहाँ एक मेला आयोजित किया जाता है, जिसमें लगभग दस हजार सुख साधक आते हैं। बिहार में कोरोना को लेकर सरकार ने जारी किए गाइडलाइन। एक बार फिर से कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी होने लगी है। ऐसे में इसको देखते हुए बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा राज्य के सभी अस्पतालों के लिए नई गाइडलाइन जारी की गई है, जिसके तहत कहा गया है कि अस्पताल आने वाले सभी बुखार, खांसी और सांस संबंधी बीमारियों और सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के रोगियों की कोरोना जांच अनिवार्य कर दी जाए। ऐसे में अगर किसी मरीज की रिपोर्ट पॉजिटिव पाई जाती है तो उनका जीनोम सीक्वेंसिंग किया जाएगा। इसके अलावा विभाग की ओर से सभी जिलों को आरटीपीसीआर जांच की संख्या बढ़ाने का भी निर्देश दिया गया है और एलएलआई एसएआरआई के मामलों की रिपोर्ट पोर्टल पर अपलोड करने को कहा गया है। अस्पतालों में ऑक्सीजन, आईसीयू, डॉक्टर समेत दवा, बेड और अन्य उपकरणों की उपलब्धता सुनिश्चित करने का निर्देश दिया गया है। अस्पतालों में मास्क और सैनिटाइजर का उपयोग करने का भी निर्देश दिया गया है। आयुष्मान कार्ड बनवाने में बिहार के ये पांच जिला सबसे आगे। बिहार के 16 जिले ऐसे हैं जहां पिछले पांच सालों में केवल 19.88% लोगों के द्वारा ही आयुष्मान कार्ड बनवाया गया है और इसकी वजह कॉमन सर्विस सेंटर है। विभिन्न जिलों के सिविल सर्जन का इसको लेकर जानकारी देते हुए बताया गया कि सीएससी के माध्यम से जिस गति से कार्ड बनने चाहिए उस गति से नहीं बन पा रहे हैं। बता दें कि जिन 16 जिलों में केवल 19.88% लोगों के द्वारा ही पिछले पांच सालों में आयुष्मान कार्ड बनवाए गए हैं, उनमें रोहतास, kaimur, गया, नवादा, औरंगाबाद, बक्सर, भोजपुर, vaishali, सारण, सिवान, गोपालगंज, बेगूसराय, nalanda, sheikhpura, jehanabad और अरवल जिला शामिल है। मालूम हो कि इन जिलों में कुल एक करोड़ पैंसठ लाख बयासी हजार पाँच सौ उनहत्तर लाभुकों के कार्ड बनाए जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था, जिसमें से केवल बत्तीस लाख संतानवे हजार आठ सौ बारह लाभुकों के ही कार्ड बनवाए गए हैं। बता दें कि पड़ताल में यह भी बात सामने आई है कि vaishali में सबसे अधिक आयुष्मान कार्ड बनाए गए हैं। इसके बाद इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर रोहतास, तीसरे नंबर पर भोजपुर, चौथे नंबर पर बेगूसराय और पांचवें नंबर पर nalanda है।
KK Pathak ने जारी किया नया फरमान। बिहार की शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब उन्होंने एक और फरमान जारी किया है, जिसके तहत स्कूलों के साथ उनमें पढ़ने वाले बच्चों के प्रदर्शन पर भी नजर रखी जाएगी। दरअसल इसको लेकर प्रदेश भर के सभी जिलों में प्रखंड स्तर पर निगरानी सेल की स्थापना की जा रही है, जो स्कूल और विद्यार्थियों के प्रदर्शन का रियल टाइम ब्यौरा शिक्षा विभाग को उपलब्ध करवाएगा। मालूम हो कि इसके लिए विद्यालय वार ऐप विकसित किया जा रहा है, जो यह बताने का काम करेगा कि किस स्कूल या किस बच्चे के प्रदर्शन में क्या कमी है और फिर उस रिपोर्ट के आधार पर सुधार किए जाएंगे। यह व्यवस्था नए वर्ष में लागू होगी। जमीन की मापी के लिए रजिस्ट्रेशन के बाद देनी होगी ये अहम जानकारी। जमीन की मापी के लिए अगर आप अंचल कार्यालय का चक्कर नहीं लगाना चाहते हैं तो आप वेबसाइट ई मापी पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस दौरान आपको रैयत की जमाबंदी से प्लॉट या खेसरा का चयन करना होगा। साथ ही इसमें आवेदक को अपनी व्यक्तिगत जानकारी, जमीन का विस्तृत विवरण, चौहद्दीदारों का विवरण और मापी कराने का कारण बताते हुए अंचलाधिकारी को आवेदन दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जमीन मापी के एक रकबा के मापी के लिए रैयत को ग्रामीण क्षेत्र में पाँच सौ रुपए तो वहीं शहरी क्षेत्र में एक हजार रुपए देने होंगे। वहीं एक बार में अधिकतम चार प्लॉट के लिए ही आवेदन किया जा सकता है। मापी हेतु आवेदन ग्रामीण क्षेत्र में राजस्व मौजावार एवं शहरी क्षेत्र में वार्डवार समर्पित किया जाएगा। सीबीएसई ने इस वजह से रद्द की 26 स्कूलों की मान्यता। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई के द्वारा बड़ी कार्रवाई करते हुए बिहार की राजधानी patna जोन के अंतर्गत आने वाले 26 स्कूलों के मान्यता को रद्द कर दिया गया है। बता दें कि जिन स्कूलों की मान्यता को रद्द किया गया है उसकी सूची बोर्ड के द्वारा अपनी वेबसाइट पर उपलब्ध करवा दी गई है। इन स्कूलों को लेकर बोर्ड का कहना है कि ये सभी स्कूल छात्रों से बड़ी रकम वसूल रहे थे, लेकिन छात्रों को पढ़ाई और व्यवस्था के नाम पर जो सुविधा मिलनी चाहिए वो नहीं दी जा रही है। हालांकि बोर्ड के द्वारा यह भी ध्यान रखा गया है कि जिन स्कूलों के मान्यता को रद्द किया गया है उनमें पढ़ने वाले बच्चों का भविष्य खराब न हो, इसलिए इन छात्रों को बोर्ड के द्वारा आखिरी बार पेपर देने का मौका दिया गया है। मनोज बाजपेयी पहुंचे पश्चिम चंपारण, मटन का उठाया लुत्फ। बीते दिन शाम को बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता मनोज बाजपेयी सपरिवार अपने पैतृक गांव बेलवा पहुंचे। इस दौरान वे भावुक हो गए। उन्होंने कहा कि मुझे दुनिया के किसी कोने में सुकून नहीं मिलता जो सुकून मुझे बेलवा गांव की मिट्टी देती है। उन्होंने कहा कि मां थी तो सबसे पहले आती और कहती थी मनोज आ गई और गले लगाती थी। अभी वह कमी खल रही है। उन्होंने गाँव और खेत का भ्रमण भी किया, लोगों का हाल चाल जाना। वहीं उन्होंने होरबोरा नदी पर बन रहे पुल को देखकर खुशी जाहिर की और कहा कि पुल बनने से लोगों को बाढ़ के दिनों में आवागमन में परेशानी नहीं होगी। उसके बाद उन्होंने घर पर चंपारण मटन का आनंद लिया। उन्होंने बताया कि चंपारण के मटन से हमेशा लगाव रहा है।
बिहार के टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर मिलेंगी ये तेईस सुविधाएं। राज्य में बहुत जल्द ही नई पर्यटन नीति लागू होने के बाद छोटे पर्यटन स्थलों पर पर्यटकीय सुविधाएं विकसित की जाएंगी और साथ ही इसके लिए राज्य सरकार के द्वारा अनुदान भी दिए जाएंगे। बता दें कि नई पर्यटन नीति पर उद्योग विभाग के द्वारा सहमति दे दी गई है। वहीं इस नीति में पर्यटन को नई ऊंचाई देने के लिए सात सेक्टर में बांटा गया है। इसके अलावा इस नई नीति के तहत जो सुविधाएं विकसित की जाएंगी उसके अंतर्गत hotel, heritage hotel, wellness resort, पुराने होटल का जीर्णोद्धार, कन्वेंशन सेंटर, जन सुविधा, dormitory, adventure tourism project, wellness tourism project, theme park, entertainment zone, golf course unit, Karwar tourism, sound and light show, theme restaurant, ग्रामीण tourism project, tourist village, tourism और हॉस्पिटैलिटी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट शामिल है। बता दें कि इस नई नीति के तहत पहले चरण में इक्कीस जिलों और शहरों में कुल चौसठ पर्यटन स्थलों का विकास किया जाएगा। पटरी के किनारे लिखे एच या डब्ल्यू एल और सी फा का मतलब होता है ये। जब हम ट्रेन में सफर करते हैं तो हमें कई बार रेल पटरियों के किनारे साइन बोर्ड लगे नजर आते हैं। ऐसे में उस साइन बोर्ड का मतलब कई लोगों को तो मालूम होता है, लेकिन कई लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें उनका मतलब नहीं मालूम होता। लेकिन बता दें कि यह जानना बहुत जरूरी है कि उस साइन बोर्ड पर लिखे बातों का क्या मतलब होता है, क्योंकि ये सभी साइन बोर्ड सुरक्षा की दृष्टि से लगाए होते हैं। बता दें कि अक्सर आपने पटरियों के किनारे लगे साइन बोर्ड पर डब्ल्यू, एल और सी फा या एच लिखा देखा होगा, लेकिन क्या आपको इसका मतलब पता है? दरअसल एच शब्द का इस्तेमाल लोको पायलट के लिए किया जाता है और रेलवे में इसका मतलब हाल्ट होता है, जो विशेषकर लोकल पैसेंजर ट्रेनों के लिए होता है। यह हॉल्ट स्टेशन के कुछ किलोमीटर की दूरी पर होता है। इससे इस लाइन को देखकर लोको पायलट को यह जानकारी मिल जाती है कि आगे हाल्ट है, ऐसे में ट्रेन की रफ्तार धीमी करनी होगी। वहीं डब्ल्यू एल और सी फा का मतलब सिटी बचाना है। इस साइन को आमतौर पर रेलवे क्रॉसिंग से दो सौ पचास मीटर की दूरी पर लगाया जाता है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे किशोरी सिन्हा के बारे में। किशोरी सिन्हा एक भारतीय राजनीतिज्ञ, सामाजिक कार्यकर्ता, महिला सशक्तिकरण की आजीवन समर्थक और vaishali निर्वाचन क्षेत्र से दो बार की पूर्व संसद सदस्य थी। उनका विवाह बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री सत्येंद्र नारायण सिन्हा से हुआ था, जो औरंगाबाद निर्वाचन क्षेत्र से सात बार सांसद रहे थे। वह उन्नीस सौ अस्सी में vaishali निर्वाचन क्षेत्र से संसद सदस्य के रूप में चुनी गई। निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचित होने वाली पहली महिला बनी। उन्नीस सौ चौरासी में वह पुनः निर्वाचित हुई। श्रीमती किशोरी सिन्हा और उनके पति सत्येंद्र नारायण सिन्हा पूरे देश के उन तीन संसदीय दंपतियों में से एक थे जो सातवीं लोकसभा के लिए एक साथ चुने गए थे। वह अखिल भारतीय महिला परिषद की सदस्य भी थी। उनका राजनीतिक जीवन छह दशकों से अधिक समय तक फैला रहा। किशोरी सिन्हा की मृत्यु उन्नीस दिसंबर दो हज़ार सोलह को हुई।
बिहार सरकार आपके दरवाजे तक पहुंचाएगी ताजी सब्जियां। किसानों की आय में बढ़ोतरी की जा सके और राज्य के लोगों को ताजी सब्जियां मिल सके, इसके लिए चौथे कृषि रोड मैप में सरकार की ओर से एक निर्णय लिया गया है। बता दें कि इसके लिए राज्य के 18 जिलों में सरकार की ओर से पैक हाउस बनेंगे। इसका निर्माण किसानों की अपनी कंपनी एफपीसी के जरिए किया जाएगा। इन पैक हाउस में सब्जी और फल जैसे उद्यानिक फसलों को रखा जाएगा और लंबे समय तक ताजा और सुरक्षित रखने के लिए आवश्यक प्रबंधन किया जाएगा। मालूम हो कि इस कार्य को करने के लिए कृषि विभाग के द्वारा दो करोड़ चौवालीस लाख रुपए जारी किए गए हैं। इस योजना के पहले चरण के तहत तेरह फसलों का भंडारण किया जाएगा, जिसमें टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन, हरा मटर, प्याज, आलू, मधु, आम, हल्दी, अनानास, लीची, केला और मखाना शामिल है। वहीं जिन जिलों में पैक हाउस बनेंगे उनमें रोहतास, samastipur, अररिया, पूर्वी चंपारण, भोजपुर, बक्सर, nalanda, vaishali, दरभंगा, भागलपुर, patna, पश्चिम चंपारण, kishanganj, muzaffarpur, sitamarhi, sheohar, katihar और सुपौल जिला शामिल है। मनीष कश्यप ने बताई अपने जेल की कहानी। मनीष कश्यप जेल से रिहा हो चुके हैं। ऐसे में एबीपी न्यूज के साथ बातचीत करते हुए मनीष कश्यप के द्वारा खुद से जुड़ी कई बातें शेयर की गई। उन्होंने कहा कि तमिलनाडु के जेल में रहने के दौरान उन्हें काला पानी की सजा से भी ज्यादा कड़ी सजा दी गई। उन्होंने कहा कि हम सनातन धर्म में पैदा हुए हैं और सनातन और हिंदू की बात हम शुरू के दौर से ही करते आ रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। जो सनातन को डेंगू और मलेरिया बताते हैं उनका हमेशा विरोध करते थे। उसी का नतीजा हुआ कि हमें जेल में डाल दिया गया। मैं हमेशा गरीब, मजदूर और शोषित लोगों की खबरें चलाता हूं। मजदूर की बात ही इसलिए मैंने खबर चलाई। इसके साथ ही उन्होंने राजनीति में आने को लेकर कहा कि उनका राजनीति में आने का कोई इरादा नहीं है। अंतिम दर्शन के लिए उमड़े हजारों लोगों ने लगाए नारे, जब तक सूरज चांद रहेगा चंदन तेरा नाम रहेगा। नवादा के वीरलाल 26 वर्षीय चंदन कुमार बीते 21 दिसंबर की दोपहर करीब साढ़े तीन बजे जम्मू कश्मीर में हुए आतंकी हमले में शहीद हो गए थे। वहीं उनका पार्थिव शरीर बीते दिन उनके गांव नाड़ो मुरार पहुंचा, जहां उनका अंतिम संस्कार राजकीय सम्मान के साथ पूरा किया गया। इस दौरान यहां भारी संख्या में लोगों की भीड़ रही, जिनके द्वारा जब तक सूरज चांद रहेगा चंदन तेरा नाम रहेगा के नारे भी लगाए गए। बलिदानी चंदन के सम्मान में वारसलीगंज बाजार तिरंगे से पटा दिखा। वहीं इससे पहले इनका पार्थिव शरीर जम्मू कश्मीर से सेना के विशेष विमान से गया एयरपोर्ट लाया गया था, जहां कई नेताओं और लोगों के द्वारा उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। वहीं सोशल मीडिया पर भी सभी लोगों के द्वारा बलिदानी के सम्मान में वंदे मातरम व बलिदानी चंदन अमर रहे जैसे भावपूर्ण संदेश से श्रद्धांजलि दिए गए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शहीद जवान चंदन वर्ष 2017 में आर्मी में भर्ती हुआ था।
जानिए बिहार के मौसम का हाल। बिहार में इन दिनों तापमान में काफी उतार चढ़ाव देखा जा रहा है। दिसंबर के महीने में ठंड बढ़ने के बजाय तापमान में बढ़ोतरी हो रही है। हालांकि अभी पाँच दिनों तक तापमान में कोई विशेष परिवर्तन होने की संभावना नहीं है। मौसम विज्ञान केंद्र से प्राप्त आंकड़ों के मुताबिक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र पश्चिमी बांग्लादेश और आसपास के क्षेत्र में समुद्र तल से एक दशमलव पाँच किलोमीटर ऊपर स्थित है। इस वजह से अगले चौबीस घंटे के दौरान राज्य का मौसम आमतौर पर शुष्क रहेगा। patna मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार ठंडी हवा मध्य भाग में सक्रिय हो चुकी है। वहां एंटी साइक्लोन सर्कुलेशन की स्थिति बनने पर ट्रैप हो गई है। इसके अलावा अगले चार दिनों तक दिन और रात में दो से चार डिग्री तापमान में बढ़ोतरी होगी। मौसम विभाग के अनुसार उनतीस दिसंबर के बाद से राज्य में फिर से ठंड में बढ़ोतरी हो सकती है। नए साल में खपाने के लिए बिहार लाई जा रही हजारों लीटर शराब जब्त। नए वर्ष के आने में अब बस कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में नए साल पर शराब खपाने के लिए तस्कर के द्वारा अलग अलग तरीके से राज्य में तस्करी को अंजाम दिया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला बिहार के kaimur जिले का है, जहां मोहनिया चेकपोस्ट के समीप पुलिस के द्वारा चलाए जा रहे वाहन जांच के अभियान दौरान एक ट्रक से सात हजार चार सौ चौंतीस लीटर अंग्रेजी शराब बरामद किया गया है। हालांकि इस दौरान ट्रक चालक मौके से फरार हो गया। बता दें कि यह शराब नए साल के जश्न पर पंजाब से बिहार लाकर खपाया जाना था। इस शराब की कीमत लाखों रुपए में बताई जा रही है। इस बारे में मोहनिया थाना अध्यक्ष ललन प्रसाद के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि बिहार में नए साल पर शराब की खेप खपाने के लिए पंजाब से तस्करी की जा रही थी। हमारी टीम ने जांच के दौरान एक ट्रक को जब्त किया है और ट्रक से सात हजार चार सौ चौंतीस लीटर अंग्रेजी शराब मिले हैं। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। आदित्य एल एक छह जनवरी को पहुंचेगा एल एक बिंदु पर। इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ के द्वारा भारत का पहला सौर अंतरिक्ष यान आदित्य एल एक को लेकर जानकारी देते हुए बताया गया कि आदित्य एल एक छह जनवरी को अपने गंतव्य लैग्रेंजियन पॉइंट पर पहुंचेगा। उन्होंने बताया कि एल एक बिंदु पृथ्वी से एक दशमलव पाँच मिलियन किलोमीटर दूर स्थित है और इस बिंदु से अंतरिक्ष यान सूर्य के बाहरी वातावरण को बिना किसी ग्रहण के लगातार और निर्बाध रूप से देखकर उसका अध्ययन कर सकेगा। उन्होंने बात करते हुए मीडिया से कहा कि जब यह एल एक बिंदु पर पहुंचता है तो हमें इंजन को एक बार फिर से चालू करना होगा ताकि यह आगे न बढ़े। यह उस बिंदु तक जाएगा और फिर एक बार जब यह उस बिंदु पर पहुंच जाएगा तो यह इसके चारों ओर घूमेगा और एल एक पर फंस जाएगा। वहीं एल एक बिंदु पर पहुंचने के बाद यह सूर्य पर होने वाली विभिन्न घटनाओं का मापने में मदद करेगा। एयरपोर्ट पर राज्य सरकार बनाएगी वीआईपी विश्राम कक्ष। बिहार की राजधानी patna में स्थित जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर दो करोड़ अस्सी लाख सत्रह हजार रुपए की लागत से अगले छह महीने में बिहार सरकार के द्वारा वीआईपी विश्राम कक्ष का निर्माण करवाया जाएगा। इसके लिए बिहार राज्य पुल निर्माण निगम लिमिटेड के द्वारा निविदा जारी कर दी गई है। इस बारे में मिली जानकारी के अनुसार patna हवाई अड्डे स्थित नागरिक उड्डयन निदेशालय के एप्रन के सामने और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की चार दीवारी से सटे हुए वाले भाग में, जो कि नागरिक उड्डयन निदेशालय की भूमि है, उस पर वीआईपी विश्राम कक्ष, फ्रिस्किंग क्षेत्र सहित अन्य सुविधाओं का निर्माण करवाया जाएगा। वीआईपी विश्राम कक्ष के निर्माण होने से फ्लाइट लेट होने पर वीआईपी यात्रियों को प्रतीक्षा करने में सुविधा मिलेगी। दयानिधि मारन को बिहार कांग्रेस के नेता ने भेजा लीगल नोटिस। बिहार और यूपी के लोगों के खिलाफ आपत्तिजनक बयान देने के बाद डीएमके सांसद दयानिधि मारन को बिहार प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस के पॉलिटिकल अफेयर कमेटी के सदस्य डॉक्टर चंद्रिका प्रसाद यादव के द्वारा लीगल नोटिस भेज दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि अगर डीएमके सांसद दयानिधि मारन के द्वारा पंद्रह दिनों के अंदर माफी नहीं मांगी गई तो उनके खिलाफ आगे की कार्रवाई के लिए कोर्ट में परिवाद दाखिल करेंगे। इस बारे में चंद्रिका प्रसाद के द्वारा एबीपी न्यूज से बात करते हुए कहा गया कि बिहार के अरवल के अंजनी कुमार तेलंगाना में डीजीपी हैं। तमाम पदाधिकारी आईएएस आईपीएस वहां शासन कर रहे हैं। जिन मजदूरों की बात दयानिधि मारन कर रहे हैं, वो मजदूर रोजी रोटी के लिए स्वाभिमान के साथ अपना काम कर रहे हैं। बिहार और यूपी के लोगों का ही श्रमदान और योगदान है कि दक्षिण भारत में तमिलनाडु हो या तेलंगाना या अन्य राज्य तरक्की कर रहे हैं। ललन सिंह ने दो करोड़ रोजगार देने के वादे पर पीएम मोदी पर बोला हमला। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर हमला बोला गया है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर बोला है कि आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रतिवर्ष दो करोड़ रोजगार देने का वादा 2014 में किया था, लेकिन दिया जीरो। बेरोजगारी आज देश में बहुत बड़ी समस्या है। देश का युवा वर्ग नौकरी की तलाश में भटक रहा है। इन स्थितियों में महागठबंधन सरकार बिहार लोक सेवा आयोग के माध्यम से दो लाख शिक्षकों से अधिक की नियुक्ति करवा रही है। इसके अलावा प्रतिवर्ष इस तरह से नियुक्तियां की जाएंगी। पूरे प्रदेश सहित हमारे संसदीय क्षेत्र मुंगेर के अनेक युवकों युवतियों ने शिक्षक नियुक्ति की परीक्षा उत्तीर्ण की है। सभी सफल अभ्यर्थियों को बधाई और उनके उज्जवल भविष्य की कामना। आज भारत दक्षिण अफ्रीका के बीच खेली जाएगी टेस्ट सीरीज। आज यानी कि 26 दिसंबर से भारतीय टीम दक्षिण अफ्रीका दौरे पर दो मैचों की टेस्ट सीरीज खेलने वाली है, जिसके तहत भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच पहला टेस्ट 26 दिसंबर से 30 दिसंबर के बीच सेंचुरियन के सुपर स्पोर्ट पार्क में खेला जाएगा। भारतीय समय के अनुसार पहला टेस्ट दोपहर डेढ़ बजे से शुरू होगा। इसके बाद दूसरा टेस्ट मैच तीन जनवरी से सात जनवरी के बीच केपटाउन के न्यूलैंड्स में खेला जाएगा। यह टेस्ट मैच भारतीय समय के अनुसार दोपहर दो बजे से शुरू होगा। मालूम हो कि भारतीय टीम के लिए यह सीरीज अहम रहेगी। एक बार भी टीम इंडिया दक्षिण अफ्रीका में नहीं जीती है। ऐसे में आज भारतीय टीम रोहित शर्मा की कप्तानी में प्रदर्शन कर इस सीरीज को जीतने की कोशिश करेगी। इस मैच को आप स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क पर लाइव देख सकेंगे। इसके अलावा मोबाइल पर मैच देखने वाले दर्शक डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर मैच की लाइव स्ट्रीमिंग भी देख सकेंगे। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। दिल्ली से मुंबई के बीच देश की पहली cross country motor car rally का 1904 में उद्घाटन हुआ। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की 1925 में स्थापना हुई। भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को 1978 में जेल से रिहा किया गया। उड़ीसा की प्रमुख पार्टी बीजू जनता दल की उन्नीस में स्थापना वरिष्ठ राजनेता बीजू पटनायक के पुत्र नवीन पटनायक ने की। स्वतंत्रता सेनानी अमर शहीद उधम सिंह का जन्म अठारह सौ निन्यानवे में हुआ। विख्यात सामाजिक कार्यकर्ता मुख्यतः कुष्ठ रोगियों की सेवा के लिए विख्यात बाबा आमटे का जन्म 1914 में हुआ। प्रसिद्ध संगीतकार नौशाद का जन्म उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ। गुजराती साहित्यकार तारक मेहता का जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ। भारतीय समाजसेवी महिला माबेला अरोल का जन्म 1935 में हुआ। प्रसिद्ध संत महात्माओं में से एक विद्यानंद जी महाराज का जन्म 1935 में हुआ। प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता तथा चिकित्सक प्रकाश आमटे का जन्म 1948 में हुआ। वैदिक परंपरा के प्रमुख बुद्धिजीवी राम स्वरूप का जन्म उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ। मुगल सम्राट बाबर का निधन 1530 में हुआ। कवि का कलकत्ता हेनरी लुइस विवियन डेरोजियो का निधन 1831 में हुआ। भारत के स्वतंत्रता संग्राम के प्रसिद्ध क्रांतिकारी लेखक तथा समाजशास्त्री भूपेंद्र नाथ दत्त का निधन उन्नीस सौ इकसठ में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे सप्ताहांत नीति के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सप्ताहांत नीति के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि सोशल मीडिया पर चल रही एक तस्वीर में दावा किया गया है कि केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन अगले बजट में तीन दिन की सप्ताहांत नीति की घोषणा करेंगी। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है, ऐसा कोई प्रस्ताव मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा जारी नहीं किया गया है। यूट्यूब पर क्रिएटर्स के लिए लॉन्च हुआ नया फीचर। गूगल के वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर कंपनी ने एक नया फीचर पॉडकास्ट करने वाले क्रिएटर्स के लिए ऐड किया है। इसके तहत क्रिएटर्स अब आसानी से अपने पॉडकास्ट को अपलोड कर पाएंगे। दरअसल कंपनी यूट्यूब स्टूडियो के अंदर पॉडकास्ट वीडियो को शेयर करने के लिए एक नया ऑप्शन दे रही है, जिसके तहत क्रिएटर्स इसे यूट्यूब के साथ साथ यूट्यूब म्यूजिक पर भी शेयर कर पाएंगे। साथ ही पॉडकास्टर्स यूट्यूब म्यूजिक होम पेज पर पॉडकास्ट ऑप्शन का भी लाभ ले सकते हैं। यूट्यूब म्यूजिक पर पॉडकास्ट को यूजर्स ऑन डिमांड, ऑफलाइन और बैकग्राउंड में भी सुन पाएंगे। इससे क्रिएटर्स को एड्स और सब्सक्रिप्शन से और पैसा मिलेगा और उनकी इनकम बढ़ेगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने गल्फ ऑफ अडेन जल क्षेत्र में स्वदेशी गाइडेड मिसाइल तैनात की है? ऑप्शन ए भारतीय नौसेना, ऑप्शन बी अमेरिकी नौसेना, ऑप्शन सी रूसी नौसेना, ऑप्शन डी पाकिस्तानी नौसेना।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए भारतीय नौसेना। अगला सवाल, हाल ही में किसने दो दिवसीय जनजातीय केंद्रित कार्यक्रम आदि व्याख्यान का उद्घाटन किया है? Option A Smriti Irani, option B Rajnath Singh, option C Jaishankar Shah, option D Arjun Munda. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अर्जुन मुंडा। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने पहले एडवांस्ड पीडियाट्रिक सेंटर बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? Option A Bihar, option B Uttar Pradesh, option C Madhya Pradesh, option D Orissa. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। अगला सवाल, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के पूर्वी क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ है? Option A Patna, option B Darbhanga, option C Munger, option D Champaran. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए patna. अगला सवाल, अभी बिहार में अड़तीस जिले हैं, झारखंड की स्थापना से पूर्व बिहार में कितने जिले थे? ऑप्शन ए अड़तालीस, ऑप्शन बी बावन, ऑप्शन सी पचपन, ऑप्शन डी पचास। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बावन। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत कुमार, रंजीत मिश्रा, विवेक मिश्रा, अनवर करीम खान, रवि कुमार राम, नीतीश कुमार, उमेश ऋषिदेव, बाबूलाल मरांडी, राजकिशोर महतो, सीमा कुमारी, अतीक खान, विजेंद्र सिंह, अरशद अंसारी, ऋषिकेश शाह, सोवानंद ठाकुर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, इस बार ठंड में आप कहाँ छुट्टी मनाने जाने की प्लान बना रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।